Hi everyone, welcome to learn with me. This is Sheenam Kataria. Bharat सरकार के द्वारा make in India को बढ़ावा दिया जा रहा है। Make in India भारत सरकार के द्वारा 2014 में स्टार्ट किया गया था। अभी देखिए, मैंने कुछ दिन पहले भी आप सभी के साथ एक न्यूज़ डिस्कस की थी, उसमें मैंने ये बताया था कि एक तरफ भारत make in India को बढ़ावा दे रहा है, वो चाहता है कि वो खुद के बने हथियार यूज़ करे, बाहर की कंट्री से इंपोर्ट ना करे। दूसरी तरफ उसने क्या किया, इंस्टेंटली जो इंपोर्ट था, वो हथियारों का इंपोर्ट करता था भारी मात्रा में, उसमें उसने बैन लगा दिया या बिल्कुल कम वो परचेज कर रहा है। ब्लूमबर्ग के द्वारा एक सर्वे किया गया, उसमें साफ-साफ ये कहा गया है कि भारत सरकार को आने वाले कुछ सालों के बाद हथियारों की कमी हो जाएगी। 2026 और 2030 तक हेलीकॉप्टर और फाइटर जेट होंगे ही नहीं भारत के पास एनिमी देशों से लड़ने के लिए। अब देखिए, इसमें भारत सरकार को बैलेंस करना होगा। अगर आप चाहते हो कि make in India को हम एक लेवल तक लेके जाएं, हम खुद के बने हथियार यूज़ करें, तो ये चीज़ तो सही है, पर दूसरी तरफ से इंस्टेंटली इंपोर्ट को बैन कर देना ये सही नहीं है। आप इसमें बैलेंस बना के चलें, खुद काम करते रहें और दूसरी तरफ से थोड़ा-थोड़ा मंगवाते भी रहें। बाकी अभी जो मैं न्यूज़ डिस्कस करने वाली हूँ वो भी make in India के रिगार्डिंग ही है। अब make in India की तरफ अगर भारत बढ़ेगा तो चैलेंज तो सामने आएंगे ही आएंगे। अभी रिसेंटली आज की खबर है, इंडियन एयरफोर्स के द्वारा परस्यू किया जाएगा project Cheetah under make in India. ये प्रोजेक्ट चीता है क्या? इंडियन एयरफोर्स इसे लंबे समय से सोच रही है लाने का 2013 से, बट डिले होता गया। प्रोजेक्ट चीता में क्या किया जाएगा ना, इसमें जो इजराइल, इजराइल के ड्रोन है ना हमारे पास, हम उस ड्रोन में क्या करेंगे ना, अपग्रेड करेंगे, उसमें हथियार डालेंगे। पहले क्या था, जब हमने पहले सोचा था कि हम प्रोजेक्ट चीता चलाएंगे, तब हमने यही सोचा था कि हम इसे सिर्फ अपग्रेड करेंगे, बट अब ये सोचा गया है कि प्रोजेक्ट चीता के अंदर इजराइल के द्वारा लिए गए, इजराइल के ड्रोन हमारे पास है ना, जो हिरोन ड्रोन है, उसमें हम अपग्रेड भी करेंगे, साथ-साथ उसमें हथियार भी डालेंगे। देखिए, एक ड्रोन का काम क्या होता है कि वो सारी देख रेख करता है। हम इसमें क्या करेंगे, अप अपग्रेडेशन में हम इसमें नई टेक्नोलॉजी डालेंगे, इसकी जो कम्युनिकेशन है उसे बेटर करेंगे, जो सर्विलेंस कैपेबिलिटी है उसे भी बेटर करेंगे, साथ साथ हम इसमें एक एडिशन करने वाले हैं हथियार डालने वाला। वो क्या चीज़ है? देखिए, देख रेख अगर करता है, अगर कोई एनिमी सामने आ जाए तो ये एनिमी को मार भी तो सकता है ना, तो इसमें हथियार तो होने चाहिए। लेज़र गाइडेड, लेज़र गाइडेड जो बॉम्ब है वो लगाए, लगाए जाएंगे, इसमें मिसाइल लगाई जाएंगी, तो ये सब कुछ होने वाला है प्रोजेक्ट चीता के अंदर।